दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Abhiyaan Civil Services में। मैं Dhananjay Singh आप सभी का स्वागत करता हूं और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Union Budget 2023-24 के बारे में जो महत्वपूर्ण बातें हैं, कुछ शब्दावलियां हैं, उनको अगर आप समझना चाहेंगे अलग से तो अलग से मैं क्लास ले, ले लूँगा। budget बेसिक्स से अगर आप कहेंगे तो मैं क्लास आपकी <clears throat> ले सकता हूं अगर आप लोग कमेंट करेंगे मैक्सिमम, क्योंकि बहुत ज़्यादा समस्या होती है budget को समझने में। तो budget बेसिक्स क्या होते हैं, हमारे जो लगभग 40 से 50 टर्म्स हैं, अगर आप उनको समझ लेते हैं, जैसे कि आपकी मॉनेटरी पॉलिसी क्या होती है, फिस्कल पॉलिसी क्या होती है, और <clears throat> जो भी टर्म्स होते हैं, खास करके जो हमारा रिसीट क्या होता है, क्या क्या हम जो है टैक्स रिसीट क्या होता है, एक्सपेंडिचर क्या होता है, कैपिटल रिसीट क्या होती है, किस प्रकार से पैसा आता है सरकार का जाता है, उसमें बहुत सारे जो है एफ आर बी एम एक्ट क्या है, फिस्कल डेफिसिट क्या है, कितने प्रकार की डेफिसिट होती है, <clears throat> कर लोच क्या है, टैक्स स्लैब क्या है, इन सभी पर डिटेल बातचीत की जा सकती है, लेकिन ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। अभी हम लोग ये वीडियो 25 से 30 मिनट की होगी, 25 से 30 मिनट की मैक्सिमम कोशिश करूंगा कि मैं 25-30 मिनट में आपको इस budget से जो बेसिक चीज़ें हैं, विशेषकर जो मुख्य परीक्षा और प्रारंभिक परीक्षा के आपके आंकड़े हैं, उनको मैं क्लियर कर दूं, और साथ ही साथ जो आपकी समझ नहीं है कुछ शब्दों पर, उन पर समझ बनाने के लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो स्वागत है आप सभी का, मैं Dhananjay Singh आप सभी का स्वागत करता हूं Abhiyaan Civil Services में। निर्मला सीतारमन जी द्वारा जो है हमारे 2023-24 का budget पेश किया गया और साथ ही जो है आर्थिक सर्वेक्षण भी इससे पहले एक दिन आया था, और आर्थिक सर्वेक्षण को लेकर के मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा जिस पे डिटेल क्लासेज होंगी। budget में क्या-क्या मुख्य बातें की गई हैं उस पर हम लोग बात करेंगे, कंप्लीट एनालिसिस करेंगे, साथ ही साथ कि मेन फैक्ट्स क्या हैं जो आपके लिए जानकारी होनी चाहिए कॉमन मैन के लिए, एक स्टूडेंट के लिए। और ये बहुत ही शॉर्ट और सिंपल वीडियो होगी, इन सभी पर हम लोग डिटेल बातचीत करेंगे। पहले तो समझेंगे कि budget क्या है, what is budget. तो आपको पता है कि हर एक व्यक्ति का एक छोटी सी कहानी से मैं इसको शुरू करूंगा कि एक लड़का है सुनील, जो कि मुखर्जी नगर में क्या करता है, वो तैयारी करता है, और वह उसके पिताजी उसको पंद्रह हज़ार प्रति माह देते हैं। महीने के अंत में आप देखते हैं कि उसका budget जो है हर बार गड़बड़ हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसके किराया रूम रेंट जो है छः हज़ार है, उसका उसका जो है चार हज़ार खाने का खर्च है, उसके तीन से चार हज़ार जो है स्टेशनरी किताबें आदि खरीदने पर है, चाय नाश्ते का है, और उसको पंद्रह हज़ार रुपये मिलता है, लेकिन हर महीने उसको दो से तीन हज़ार रुपये अपने दोस्त से उधार लेना पड़ता है। अब ये कहानी केवल कोई प्रतियोगी छात्र की नहीं है, ये कहानी जो है घर घर की है, जन जन की है, चाहे वो किसान हो, वकील हो, डॉक्टर हो, या कोई भी इंजीनियर हो, मेडिकल फील्ड में हो या विज्ञान के फील्ड में हो, सरकारी नौकरी में हो, सबके पास एक आय होती है और आय के साथ साथ जो है उसका खर्च भी होता है, एक्सपेंडिचर जिसको बोलते हैं, इनकम और एक्सपेंडिचर का लेखा जोखा होता है। अगर मान लीजिए कि सुनील जो है वो क्या करता है, अगर अपने पंद्रह हजार में ही अपने पूरे महीने का खर्चा चला लेता है और सौ दो सौ रुपये, चार सौ रुपये, हजार रुपये वो बचा लेता है, तो वो budget कहलाता है सरप्लस का budget, यानी कि budget जो है उसका सही है। लेकिन अगर वो दो हज़ार तीन हज़ार हर महीने उधार लेता है, फिर इधर उधर से वो लगातार कर्ज में दबता जाता है, उसका जो है बाद में किसी रिश्तेदार से मिलता है, भैया से, भाभी से, किसी से भी वो पैसा पाता है, तो फिर वो budget को पाटता है, यानी या अपने किसी अन्य दोस्त से उधार लेता है, फिर उधारी से उधारी पाटता है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, घाटे का budget, इसको हम बोलते हैं budget डेफिसिट, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से आ, समझ में आ गया होगा आप लोगों को आ, budget क्या होता है। budget के बारे में तो वित्तीय, वार्षिक वित्तीय विवरण budget शब्द का उपयोग हमारे संविधान में नहीं है, वार्षिक वित्तीय विवरण का उपयोग यहाँ पर किया गया है। आर्टिकल 112 में आपका budget कैसे पेश किया जाता है उसके बारे में बताया गया है। उसके बाद मनी बिल, फाइनेंशियल बिल, अन्य चीजें जो है यहाँ पर हैं। तो आप समझेंगे कि budget क्या कहलाता है कि एक वर्ष में जैसे एक सुनील है उसी प्रकार से सरकारें होती हैं, चाहे विश्व की कोई भी सरकार हो, भारत सरकार हो, उत्तर प्रदेश सरकार हो, बिहार, झारखंड, सभी सरकारें जो है अपना आय और व्यय का वर्ष भर का लेखा जोखा बनाती हैं। हालाँकि जो budget होता है उसमें तीन वर्ष का चीजें होती हैं, एक आने वाले वित्तीय वर्ष का, एक जो कंप्लीट चला गया है यानी कि दो हज़ार इक्कीस बाईस का ये एक्चुअल budget होता है, जो budget एक्चुअल आपको मिलता है, <clears throat> तो ये एक्चुअल budget होता है। 2022 से लेकर के 23 का ये स्पेकुलेटेड budget होता है, मतलब कि ये अभी जो है budget जो है तीस, ती, जो ये अभी साल बीता है उसका अभी आंकड़े आने बाकी हैं जो कि अप्रैल में आ जाएँगे, यानी कि 30 मार्च के बाद आ जाएँगे। और फिर 2023 से 2023 से 2024 तक का एक अगले साल के लिए अग्रिम budget होता है। तो ये तीन प्रकार के budget तीन सालों का ब्यौरा होता है। हालाँकि हम लोग budget 2023-24 इसे जानते हैं। इससे पहले जो है हमारा आर्थिक सर्वेक्षण आता है, जो कि budget आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 कहलाता है। तो budget क्या होता है, एक साल भर के सरकार के आय और व्यय का लेखा जोखा होता है, जिसको सदन के पटल पर पेश किया जाता है और विभिन्न माध्यमों से, विभिन्न बिल से उसको पास कराया जाता है, उस पर बहस होती है। budget एक लंबी प्रक्रिया है। तो budget जो है एक, अगर हम budget एट अ ग्लांस देखने की कोशिश करें तो इसमें देखिए तीन सालों का आपको एग्जैक्ट विवरण आपको देखने को मिला है, ठीक है ना। अब ये एक्चुअल budget जो है <coughs> आप जैसे कि मैंने बताया ये एक्चुअल budget है, ठीक है ना। 2021-22 के सारे आंकड़े हमारे पास आ गए हैं, उनके बारे में अगर कोई जानकारी दी गई है तो ये एक्चुअल जानकारी है, ठीक है ना। फिर budget एस्टीमेट आपको 2022-23 का होता है और budget रिवाइज्ड एस्टिमेट जो होता है, जो कि अप्रैल के बाद होगा, ठीक है ना। और फिर ये स्पेकुलेटेड जो होता है ये 2023-24 का है और ये करोड़ में दिया गया है। ये सबका रिवेन्यू क्या है, अब ये आंकड़े जो है बहुत बड़े हैं, इन आंकड़ों को याद करने की जरूरत नहीं है हमें। तो एक तो होता है रिसीट और दूसरा होता है एक्सपेंडिचर, यानी कि सरकार के पास पैसा आता कहाँ से और पैसा जाता कहाँ से है। ये आंकड़े दिए गए हैं, ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, साल दर साल ये दिए गए हैं, ठीक है ना। अब क्या होता है कि उसके बाद जो है आ, कुछ हम लोग देखेंगे कि पैसा सरकार का आता कहाँ से है, जाता कहाँ पर है। तो इसके लिए आप जो है <coughs> जो हमारा मेन फैक्टर है सेंट्रल रिवेन्यू एंड एक्सपेंडिचर, ये वाला जो आपका टॉपिक है ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आपके प्रारंभिक परीक्षा में प्रश्न जो है पूछे जाएंगे, यहाँ से आप नोट कर सकते हैं कुछ चीज़ें। हालांकि ये पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगा अभी ग्रुप में, हमारे टेलीग्राम चैनल पर और व्हाट्सएप ग्रुप में। तो देखिए दोस्तों, ये एक रुपया मान लिया गया है कि सरकार का कुल जो है budget एक रुपए का है, ठीक है ना। तो कुल एक रुपया आता है, तो कहाँ कहाँ से पैसा आता है, ठीक है ना। तो सबसे ज्यादा आप देखेंगे कि <coughs> जो हमारे पास पैसा आता है वो बारोइंग और अदर लाइबिलिटीज से हमें आता है। यानी कि ये क्या होती हैं कि सरकार की जो उधारियां होती हैं और अन्य देयताएं होती हैं वहां से आता है। फिर आपका दूसरा जो सबसे बड़ी मद है वो है कॉरपोरेशन टैक्स, जिसको हम लोग निगम कर बोलते हैं। निगम कर से सबसे ज्यादा पैसा आता है, ये आपसे पूछा जाएगा, ठीक है ना। निगम कर है ये, इंग्लिश में टर्म्स हैं, इंग्लिश में ही टर्म समझने की कोशिश करिए, मैं हिंदी बताता रहूंगा। उधार और अन्य देयताएं इसको बोलते हैं। ये चौंतीस पैसा है, सबसे ज्यादा यहां से पैसा सरकार के पास आ रहा है। उसके बाद कॉर्पोरेशन टैक्स जो है अब लगभग बराबर हो गया है इनकम टैक्स के बराबर, यानी कि दूसरी जो सबसे बड़ी मद है वो दोनों हैं, कॉर्पोरेशन टैक्स और इनकम टैक्स दोनों। उसके बाद जो है तीस सॉरी जीएसटी हो गया है, दूसरा जो है सबसे बड़ी मद जो है वो जीएसटी हो गया है। जीएसटी आने के बाद जो है जीएसटी का ये पहली पहला हो गया बारोइंग एंड अदर लाइबिलिटीज, दूसरे पर जीएसटी है, तीसरे पर आपका कॉर्पोरेशन टैक्स और तीसरे पर ही इनकम टैक्स है, ठीक है ना। उसके बाद जो है सबसे ज्यादा पैसा आता है यूनियन एक्साइज से, एक्साइज ड्यूटी। अब ड्यूटी क्या होता है, टैक्स क्या होता है, इस पर मैं अलग वीडियो बनाऊंगा, आप लोग थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करिएगा, क्योंकि ये वीडियो सबके लिए है जो लोग पूरी तरीके से टर्म्स को जानते हैं। जो लोग टर्म्स को नहीं समझ पा रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे और मैं उन सभी टर्म्स पर अलग से वीडियो बना दूंगा। तो यहाँ पर उसके बाद हमारा कस्टम ड्यूटी से जो पैसा आता है उसके बाद बारे में बात की जाती है। उससे पहले जो है नॉन रेवेन्यू टैक्स हैं हमारे, जो जो एक तो देखिए सरकार की कमाई होती है टैक्स से, जो भी टैक्स रिवेन्यू उसको बोलते हैं। नॉन टैक्स रिवेन्यू जो आपकी अन्य जमा होते हैं, जो आप सरकार के पास जमा करते हैं, <clears throat> जैसे कि एफडी के रूप में या बैंक में आपने कुछ जमा किया है, वो रिवेन्यू जो होता है वो टैक्सेबल नहीं होता है। नॉन टैक्सेबल रिवेन्यू जो है उस पर जो है जो पैसा आता है उसको छह पैसे के रूप में बताया गया है, और नॉन डेप्ट कैपिटल रिसीप्ट जो है वो दो पैसे के रूप में आता है। तो ये टोटल जो है सरकार की कमाई है और <clears throat> सरकार का पैसा खर्च। अब देखिए एक समाजवादी सरकार जो होती है, अच्छा आपसे मैं एक प्रश्न पूछूँगा कि सरप्लस budget, यानी कि मैंने जो संजीव का उदाहरण दिया था कि संजीव जो है अपने सारे खर्चे अगर पंद्रह हजार में चला ले और दो सौ चार सौ रुपए बचा ले तो उसको सरप्लस का budget कहते हैं। तो क्या किसी सरकार के लिए सरप्लस का budget सही होता है या सरकार के लिए घाटे का budget सही होता है? ठीक है ना, आप कमेंट बॉक्स में बताएँगे सरकार के लिए और आम आदमी दोनों के लिए, ठीक है ना। ध्यान में रखेंगे आप लोग, वीडियो पॉज कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में बताइए कि budget जो है सरप्लस budget सही होता है या घाटे का budget सही होता है। तो दोस्तों आपको <laughs> आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूँ कि जो समाजवादी सरकार होती है, जो वेलफेयर गवर्नमेंट होती है, जिसको हम बोलते हैं कल्याणकारी सरकार, समाजवादी या कल्याणकारी सरकार जो होती है वो हमेशा घाटे का budget बनाती है। यानी कि सरकार जितना कमाती है उससे ज्यादा पैसा खर्च करती है, जिससे कि लोगों की भलाई के रूप में उसको यूज करती है। तो अभी हम देखते हैं पैसा यहां से इतना आया, फिर ये पैसा जाता कहां से तक है, ठीक है ना। तो सबसे ज्यादा ये पैसा खर्च होता है स्टेट शेयर ऑफ टैक्सेज जो होते हैं, उससे पहले जो है इंटरेस्ट पेमेंट में, यानी सरकार जो उधारियां लेती हैं, सरकार के जो पैसे हैं, कर्ज हैं, उनका ब्याज भी चुकाना पड़ता है। तो 20 पैसे जो है वो सरकार किसमें खर्च कर दे रही है, इंटरेस्ट में, यानी कि कर की अदायगी में। उसके बाद जो दूसरा सबसे बड़ा मद खर्च का है वह state share of taxes and duty, जो राज्य होते हैं, जैसे कि आपने वित्त आयोग देखा होगा, वित्त कमीशन, वित्त फाइनेंस कमीशन की जो रिकमेंडेशन है 41% जो है टैक्स जो है वो शेयर करता है केंद्र जो है राज्यों के बीच, तो वो शेयर जो है दूसरा 18 पैसा जो है वो क्या करता है, राज्यों में शेयर करता है। उसके बाद जो तीसरी सबसे बड़ी मद है वह सेंट्रल स्पॉन्सर स्कीम है, जो केंद्र द्वारा प्रायोजित स्कीम है, जैसे कि आयुष्मान भारत है, जैसे कि आप देखते हैं मनरेगा है, इस तरीके की जो सरकार द्वारा, केंद्र सरकार द्वारा जो स्कीमें चलाई जाती हैं, योजनाएं चलाई जाती हैं, उसमें खर्च होता है। उसके बाद तीसरी जो सबसे बड़ी मद है, दो हैं, यानी कि finance commission and other transfers जो होता है, फाइनेंस कमीशन और अदर के कहने पर जो ट्रांसफर होता है वो, और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स ये अलग होती हैं और सेंट्रल सेक्टर स्कीम अलग होती है। इनके बारे में अंतर क्या है इस पे हम लोग अलग वीडियो देखेंगे। सब्सिडीज में 7 पैसा जाता है, 8 पैसा डिफेंस पर खर्च होता है, डिफेंस पर खर्च सरकार का बढ़ गया है। पेंशन जो है एनपीए और <clears throat> ओपीएस को लेकर के, एनपीएस और ओपीएस को लेकर के जो विवाद चल रहा है, तो पेंशन पे सरकार का 4 पैसा खर्च होता है, और भी अदर खर्च होते हैं जिसको कई खर्चों में मिला करके, तो ये 8 पैसा। तो ये, ये चार्ट आप लोग पूरा याद रख लीजिएगा, जिससे आपको पूछा जाए कि सबसे अधिक और सबसे कम खर्च कहां पर होता है, ठीक है ना। <clears throat> अब आगे हम बात करेंगे कि टैक्स जो है हमारा कितने प्रकार से की नंबर्स हैं जो आपको याद करने होते हैं। जैसे कि हम देखेंगे कि सरकार के पास जो रिवेन्यू रिसीट होती है वो कितनी होती है, तो ये करोड़ में दिया गया है, कैपिटल रिसीट दिया गया है करोड़ में, टोटल रिसीट दिया गया है ये करोड़ रुपए में, और टोटल एक्सपेंडिचर।
ठीक है, टोटल खर्च और टोटल एक्सपेंडिचर और फिर उसके बाद घाटा, ठीक है ना। इसको घाटे को रुपए में हम लोग नहीं याद, तो इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट अलग होती है, फिस्कल डेफिसिट अलग होती है, प्राइमरी डेफिसिट अलग होती है। अब इनकी अलग अलग परिभाषाएं हैं, परिभाषाओं में हम जाएंगे तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, परिभाषा के लिए हम अलग वीडियो बना देंगे, ठीक है ना। लेकिन इसको याद करना है परसेंटेज में, ठीक है ना। परसेंटेज वाला जो है चार्ट हम देख लेते हैं कि कहाँ है, ये देखिए। अब देखिए हमारी जो ट्रेंड है डेफिसिट का, यानी कि घाटे का जो ट्रेंड है, वो ये चार्ट जो है आप अगर चाहें तो सीधे सीधे एग्जाम में मुख्य परीक्षा के बना सकते हैं। अगर घाटे के budget के बारे में आपसे पूछा जाए, किसी भी प्रकार से आपसे बात की जाए, तो आप जो है <coughs> यहाँ पर जीडीपी का प्रतिशत जो है फिस्कल डेफिसिट का लगातार घट रहा है, सभी डेफिसिट में देख रहे हैं लगातार घट रहा है। पहले जो है यह 2020-21 में 6.7% था और यहाँ पर जो है 4.4% यहाँ से लेकर के ये आपका फिस्कल डेफिसिट फिर 6.4% हुआ 2022-23 में, फिर 6.4% रहा आपको तेईस चौबीस बाईस तेईस में ही एक्चुअल रिवाइज्ड एस्टिमेट और budget एस्टिमेट जो है इस तरीके से आप देखते हैं, रिवाइज्ड एस्टिमेट, budget एस्टिमेट और एक्चुअल जो है आपका डेफिसिट इसमें बताया गया। तो अभी जो है अगले साल के लिए 5.9 है, ये क्या है आपका फिस्कल डेफिसिट, ठीक है ना। इस साल के लिए जो रिवाइज एस्टिमेट है वो 6.4% है, ये दोनों याद रखना है आपको। और इसी प्रकार से हमारा ये जो है रिवेन्यू डेफिसिट है, रिवेन्यू डेफिसिट जो है 4.1% है बाईस तेईस में एस्टिमेटेड है, और budget एस्टिमेट जो है अभी दो हज़ार तेईस चौबीस का वो 2.9% है। सबसे कम जो होती है वो होती है आपकी इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट या प्राइमरी डेफिसिट जो होती है सबसे कम मानी जाती थी। अभी जो है इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट जो है इसको घटा दिया जाता है इन दोनों में से। तो ये इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट, इन तीनों चारों आंकड़ों को आप याद रखेंगे, ये याद रखना है आपको, लाख करोड़ में आपको पैसे नहीं याद करने हैं, ठीक है ना। तो अब <clears throat> अब डेफिसिट को फाइनेंस करने के लिए सरकार जो है कहाँ कहाँ से पैसा ले रही है, तो सरकार जो है क्या कर रही है, मार्केट बारोइंग कर रही है। आप मार्केट बारोइंग का ग्राफ आप देखेंगे तो ये लगातार यहाँ से ऐसे बढ़ रहा है। उसके साथ ही साथ जो है आपके सिक्योरिटीज अगेंस्ट स्मॉल सेविंग, ये सारी चीज़ें हैं, इसमें बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको। हम लोग <clears throat> दूसरा सबसे महत्वपूर्ण चीज़ यहाँ पर तीसरी देखते हैं कि budget एट अ ग्लांस के बाद इनकम टैक्स स्लैब में कुछ बदलाव हुए हैं। अब जो है टैक्स स्लैब जो है टैक्स एग्जम्पशन लिमिट इंक्रीज कर दी गई है 3 लाख तक, ठीक है ना, और वहाँ एकदम 0% है, और 3 से 6 जो है ये 5% किया गया है, 6 से 9 जो है 10%, और लगभग 7 लाख पे मेरे ख्याल से टैक्स स्लैब को कम करके 5 में कर दिया गया है। टैक्स स्ट्रक्चर जो है new personal income tax regime लागू की गई है, जिसमें 7 लाख तक का आपका <coughs> आ, वो माफ़ हो जाएगा। तीन लाख जो है आपका एग्जेम्पशन लिमिट को तीन लाख बढ़ा दिया गया है, ठीक है ना। तो ये आप एक टैक्स स्लैब याद रख लीजिएगा, तीस परसेंट जो है वो पंद्रह लाख से अबव की इनकम है उस पर जो है आपका तीन परसेंट लगेगा। No income tax for pension persons with income up to seven lakh in the new tax regime. तो न्यू टैक्स रिजीम में क्या किया गया है, मिडिल क्लास के लिए एक अच्छी बात दी गई है कि इसमें जो है आपको सात लाख रुपए तक का कोई टैक्स नहीं लगेगा। स्टैंडर्ड डिडक्शन जो है वो पचास हज़ार to salaried people and deduction up to fifteen thousand for the pensioners under the new tax regime. अब ये जो लोग ये सात लाख वाला जो क्राइटेरिया है वो किसके लिए है, जो लोग नई टैक्स रिजीम क्या करेंगे, एडॉप्ट करेंगे। दो तरीके की टैक्स रिजीम होती है, एक ओल्ड वाली है और एक नई वाली है। ओल्ड वाली में बहुत सारी छूटें होती हैं, इसलिए बहुत सारे लोग जो ओल्ड में ही अभी अपना टैक्स भरते हैं। आप ऑप्ट कर सकते हैं कोई भी पुराना या नया दोनों। आप सीए से बात करेंगे, आपकी इनकम जो है अगर सात लाख से ऊपर होगी तो आपको ये सारे टैक्स में आपको आईटीआर फाइल करना होता है। Reduction of the highest surcharge rate from 37% to 25% under the new tax regime. तो ये हाईएस्ट सरचार्ज पर जो है 37 से जो टैक्स वो है न्यू टैक्स रिजीम में क्या कर दिया गया है, सरचार्ज जो है घटा करके सैंतीस प्रतिशत से पच्चीस प्रतिशत कर दिया गया है। Tax exemption limit on leave encashment on retirement of non government salaries employee increase to तो ट्वेंटी फाइव लाख जो है इसका टैक्स एग्जेम्पशन हो गया नॉन गवर्नमेंट सैलरीड एम्प्लॉय को लेकर के रिटायरमेंट के बाद जो इनकैशमेंट जो पैसा जो उनको मिलता है। अब जो है टैक्स रिसीट का जो ट्रेंड है, ग्रॉस टैक्स रिसीट क्या है और डायरेक्ट टैक्सेस है और इनडायरेक्ट टैक्सेस है, इसका जो है एक ट्रेंड दिया गया है किस साल जो है कितना प्रतिशत <coughs> टैक्स मिला है, इसको बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। आपको मुख्य चीज़ जो है मैंने बताया कि ये आपको सेंट्रल रिवेन्यू एंड एक्सपेंडिचर आपको याद रखना है। ये कुछ स्कीम है, budget एस्टिमेट दी गई है लगभग पैंतालीस चार लाख पैंतालीस लाख तीन हज़ार संतानवे करोड़ रुपए का जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर है, जिसमें सबसे ज़्यादा आप देख सकते हैं कि इसमें देख लीजिएगा ट्रांसपोर्ट इंटरेस्ट जो है सबसे ज़्यादा खर्च कहाँ कर रही है सरकार। तो इसमें आप लोग देख लीजिएगा, इसमें विभिन्न स्कीम्स हैं, विभिन्न योजनाएं हैं, इसमें आप देख लीजिएगा कि कौन कहाँ पर कितना खर्च हो रहा है। कभी-कभी उत्तर प्रदेश पीसीएस परीक्षा में ये प्रश्न पूछे जाते हैं, हालांकि इतना नहीं है। सोर्स ऑफ डेफिसिट फाइनेंसिंग हमने देख लिया, source of transfer to the state and UTs जो है इसका एक ट्रेंड देख लीजिए। रिव्यू budget एट ग्लांस हमने पहले भी देखा है इसको। डायरेक्ट टैक्स प्रपोजल क्या दिया गया है, तो एमएसएमई एंड प्रोफेशनल्स के लिए क्या किया गया है to enhance limits of presumptive taxation of R S three crore of micro enterprises and seventy five lakhs for the professionals with cash payment less than five percent. Corporation के लिए अलग है, स्टार्टअप्स के लिए अलग दिया गया है। इकतीस मार्च 2023 तक जो है incorporation of income tax benefits जो है यहाँ पर बताए गए हैं, तो ये उतनी इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है। Direct tax, indirect tax proposal में ये प्रपोजल दिया गया है कि मरीन मरीन प्रोडक्ट्स पर रिड्यूस जो है ड्यूटी को, key inputs for domestic manufacturer of shrimp feed, जो हमारे आ, <clears throat> क्या बोलते हैं उसको, झींगा, झींगा के उत्पादों पर जो है इस पे क्या है कि ड्यूटी घटा दी गई है। लैब ग्रोथ डायमंड्स को रिड्यूस कर दिया गया है। Basic custom duty on seeds use on their manufacturing, precious metals पर जो है increase custom duty on articles made from the gold and platinum, to increase the import duty on the silver drone door bars and articles. Compound rubbers पर इंक्रीज कर दिया गया है। Basic custom duty compound rubber 10 से जो है 25% बढ़ा दिया गया है। सिगरेट जो कि नेशनल कैलेमिटी कंटिजेंसी ड्यूटी एक लगाई गई है, specified cigarette to be revise upward by the by about 16%। तो ये क्या है, नेशनल जो आपदा आकस्मिक निधि है, एक कर ड्यूटी है, उस उसके एनसीसीडी, उसके लिए क्या किया गया है, सिगरेट्स और उत्पादों पर, तंबाकू उत्पादों पर और विशेषकर सिगरेट पर सोलह परसेंट की अलग से ड्यूटी लगेगी। इनडायरेक्ट टैक्स प्रपोजल जो है ये इसमें ग्रीन मोबिलिटी, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल्स, इसकी जो है अलग अलग चीज़ें दी गई हैं कि exempt excise duty on GST paid compressed biogas, जो सी कंप्रेस्ड बायोगैस है उस पर जो है जीएसटी क्या कर दी गई है, एग्जेम्प्ट कर दी गई है ग्रीन मोबिलिटी को बढ़ाने के लिए। इलेक्ट्रॉनिक्स पर to provide relief on customs duty on import of certain parts of mobile phone, mobile phones के कुछ पार्ट्स को इंपोर्ट करने पर कस्टम ड्यूटी को कम कर दिया गया है, रिलीफ दिया गया है, इसलिए कि मोबाइल पार्ट्स जो है, मोबाइल फ़ोन्स जो है सस्ते हो सकते हैं। तो reduce basic custom duty on the parts open cell of TV panels 2.5% इसको भी कर दिया गया है, तो जो टीवी पैनल्स हैं उसको भी सस्ता आपको देखने को मिलेगा। तो इंक्रीज द इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिकल्स में देखेंगे तो basic custom duty on electrical kitchen chimney from 7.5% to 15%, इसको बढ़ा दिया गया है। Reduce basic custom duty on the chimney heat coil, ये जो है 20% से 15% यानी कि कम कर दिया गया है। केमिकल्स और पेट्रोकेमिकल्स पे जो है बेसिक कस्टम ड्यूटी को एग्जेम्प्ट कर दिया गया है। Chemicals and petrochemical to reduce the basic custom duty on acid grade fluor fluorspar and crude glycerine 2.5%। तो ये छोटे छोटे आंकड़े हैं, इन आंकड़ों को आप देख सकते हैं। सरकार की 2014 से कुछ हमारी अचीवमेंट्स रही हैं, उनको budget में हाईलाइट किया गया है। 10 से लेकर के Tenth to fifth largest economy हम जो है नौ साल में बने हैं 2014 से अब तक। हमने क्या किया है, ग्यारह दशमलव सात करोड़ हाउस होल्ड को टॉयलेट उपलब्ध कराया है अंडर द स्वच्छ भारत मिशन। ये आंकड़े याद रखिएगा अचीवमेंट्स में, जो आपके निबंध लेखन में आपको आंसर राइटिंग में मदद करेगा। नौ दशमलव छह करोड़ एलपीजी कनेक्शंस जो है उज्ज्वला योजना के तहत दिए गए हैं। एक दो सौ बीस करोड़ कोविड वैक्सीनेशन हुए हैं ऑफ एक सौ वन जीरो टू करोड़ पर्सन्स के दो सौ बीस करोड़ जो है कोविड वैक्सीनेशन हुए हैं। Four forty seven point eight crore जो है बैंक अकाउंट्स खोले गए हैं पीएम जनधन योजना के तहत। फोर्टी सिक्स पॉइंट सिक्स करोड़ जो है persons covered under the PM Suraksha Bima and PM Jeevan Jyoti Bima. ये सब डेटा आपको याद रखने हैं। दो दशमलव दो लाख करोड़ जो है कैश ट्रांसफर किया गया है over 11.4 crore farmers under the PM Kisan Samman Nidhi और per capita income more than double to the one R S एक दशमलव नौ सात लाख रुपए जो हो गए हैं, यानी कि लगभग दो लाख रुपए जो हो गए पर कैपिटा इनकम जो कि डबल हो गए हैं 2014 से लेकर के अब तक। तो ये कुछ उपलब्धियां हैं। इनके साथ ही आ, हम देखेंगे कि एक अलग से कॉन्सेप्ट दिया गया है सप्तऋषि का। ये ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सप्तऋषि पर एक मैंने शॉर्ट वीडियो भी बनाया था, उसको आप लोग देख लेंगे। अमृत काल के लिए जो ये <clears throat> सप्तऋषि का कॉन्सेप्ट दिया गया है, इसमें पहला जो कॉन्सेप्ट है जिसको हम बोलेंगे समावेशी विकास, inclusive development. Reaching the last mile दूसरा हमारा है सप्तऋषि में। तीसरा इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट, यानी कि हम गरीबों तक पहुंच अपनी सुनिश्चित करें। दूसरा क्या है कि हम इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि संरचना और निवेश को बढ़ावा दें। अनलीशिंग द पोटेंशियल, यानी कि जो हमने अभी क्षमताएं हैं उन क्षमताओं का पूरा दोहन करें। ग्रीन ग्रोथ, यानी कि हम जो है पर्यावरण के अनुकूल जो है <coughs> काम करते हुए पर्यावरण संरक्षण को साथ में लेकर के चलें। यूथ को मोबिलाइज करें, यूथ की पावर को यूज करें और साथ ही हम जो है फाइनेंशियल सेक्टर यानी कि <coughs> वित्तीय क्षेत्र को मजबूत करें। ये हमारे सप्तऋषि बताए गए हैं, सबके अलग अलग टारगेट दिए गए हैं। अगर हम बात करें यूथ पावर की, तो एम्पावरिंग अमृत पीढ़ी, अमृत पीढ़ी को एम्पावर करने के लिए एक टर्म दिया गया है। जिन टर्म्स को आप याद रखिएगा, लिखने में आपके काम आएगा। National apprenticeship apprenticeship programme scheme लाई गई है to provide the stipend support to 47 lakh youths in three year. तीन साल में सैंतालीस लाख युवाओं को स्टाइपेंड सपोर्ट दिया जाएगा नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम के माध्यम से। बूस्टिंग टूरिज्म, यानी कि हम आ, इसको पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए पचास हजार destinations to be selected as developed as complete package for the domestic and foreign tourist और setting up of so setting up of unit unity malls in state capitals for Promotion and sale of ODOP, one district one product, GI and handicraft products जो है ये विशेषकर उत्तर प्रदेश में भी आप देख सकते हैं कि इसका लाभ मिलेगा। विजन फॉर अमृत काल में एम्पावर्ड एंड इंक्लूसिव इकोनॉमी की बात की गई है, जिसको <clears throat> हमने बताया कि समावेशी अर्थव्यवस्था की बात की गई है, जिसमें opportunities for citizens with focus youth, growth for job creation यानी कि नौकरियों बढ़ाने पर ध्यान दिया जाएगा, strong and stable macro economic environment बनाने पर प्रयास किया जाएगा। ये सभी जो शब्द हैं इन शब्दों को आप लिख करके इसका नोट्स बना लेंगे। फाइनेंशियल सेक्टर में और क्या चीज़ें की जाएंगी, फिस्कल मैनेजमेंट यानी कि राजकोषीय प्रबंधन को क्या किया जाएगा, 50 year interest free loan to states दिए जाएंगे। और फिस्कल डेफिसिट जो है 3.5% of GSDP allowed for state, जो uh, राज्यों को जो है ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो है वो उसमें फिस्कल डेफिसिट जो है 3.5% करने का लक्ष्य रखा गया है। Fiscal deficit for the 2022-23 6.4% revise estimate है ये, और 2023-24 के लिए 5.9 जो है ये budget एस्टिमेट है, budget एस्टिमेट इसको बोलते हैं, on target to be below 4.5 by 2025-26, यानी कि 2025-26 तक इसे क्या करना है, हमें 4.5% से नीचे लाने का प्रयास करना है। budget एस्टिमेट 2023-24 में क्या किया गया है, टोटल रिसीट जो हमारी हुई है वो 27.2 लाख करोड़ है, टोटल एक्सपेंडिचर जो है हमारा पैंतालीस दशमलव दो लाख, पैंतालीस लाख करोड़ है, यानी कि नेट टैक्स रिसीट जो है हमारी कितनी हुई है वो 23.3 लाख करोड़ हुई है। इसको आप याद रखिएगा, ये करोड़ में आप नंबर्स जो है आप लिख सकते हैं। अमृत पीढ़ी को और एम्पावर करने के लिए, यानी कि जो हमारे युवा को एम्पावर करने के लिए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 लागू की जाएगी। On job training, industry partnership, new age courses like AI, robotics, metro mechatronics and 3D printing और ड्रोन्स, ये जितने भी शब्द आ रहे हैं ना, इन शब्दों पर आप अच्छी पकड़ बनाइए, सीधे परीक्षा में ये प्रश्न पूछे जाते हैं। स्किल इंडिया डिजिटल प्लेटफॉर्म जो है चलाया जा रहा है, expanding digital ecosystem to enable demand based form formal skilling, linking with employees employers and facilitating access to the entrepreneurship scheme, तो इसका uh, प्रयास किया जाएगा। एक मिनट, चलिए अगला हम देखते हैं फाइनेंशियल सेक्टर में प्रपोज्ड मेजर्स क्या दिए गए हैं। इसमें setting up of national financial information registry to facilitate efficient credit flow, promote financial inclusion and foster financial stability. Setting up uh, of a central data processing center for foster uh, handling and administrative work under the Companies Act, credit guarantee scheme for MSMEs 9000 crore रुपए जो है infusion in corpus of first April 2023 को ये क्या किया जाएगा, 9000 करोड़ दो जो है क्रेडिट गारंटी दी जाएगी एमएसएमई को।
एसेसिबल एजुकेशन एंड स्किलिंग, इस पर जो है इंक्लूसिव डेवलपमेंट पर प्रयास किया जा रहा है कि इनहेंस एजुकेशन एक्सपेंडिचर जो है वो जीडीपी का 2.9% बढ़ाया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप याद रखिएगा। Revamp teachers training by district institute of education and training, Disha जिसको बोलते हैं ना, नहीं D I E T, DIET, DIET प्रवक्ता जो हमारी पोस्ट आती है उन्हीं लोगों को रिवैम्प टीचर्स ट्रेनिंग जो है डाइट की दी जाएगी, ठीक है ना। National digital library to be set up for the children and adolescent, युवाओं और बच्चों के लिए नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी बनाई जाएगी। States will be encourage to set up physical libraries at panchayat and ward level. प्रधानमंत्री <clears throat> जो uh, कौशल विकास योजना है वो 4.0 to be launch to skill lakhs of youth, यानी कि लाखों युवाओं को ये क्या करेंगे, स्किल करने के लिए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 लॉन्च की जाएगी। uh, महिला सम्मान बचत प, uh, पत्र जो है इसको लागू किया जाएगा फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए, फाइनेंशियल सेक्टर के लिए। One time new small savings scheme for 2 year period with deposit facility of 2 lakhs for women, यानी कि महिलाओं के लिए 2 लाख रुपए जो है शॉर्ट टर्म के लिए जमा करने के लिए महिला सम्मान बचत पत्र जारी किए जाएंगे। बेनिफिट फॉर सीनियर सिटीजन्स के लिए कि enhance maximum deposits limit for senior citizen saving scheme जो है 15 लाख से लेकर के 30 लाख बढ़ा दी गई है। गिफ्ट I F S C यानी कि several incentive initiative to promote the business activities in GIFT I F S C, अब गिफ्ट सिटीज आदि जो बनाए गए हैं उनमें जो है इनको प्रमोट किया जाएगा। अनलीशिंग द पोटेंशियल, इस पर क्या-क्या बात की गई है, towards the transparent and accountable administration. Phase 3 of e court to be launch for efficient administration, जो ई कोर्ट्स का तीसरा फेज जो है लॉन्च किया जाएगा। विवाद से विश्वास first for less stringent contract execution for MSME, विवाद से विश्वास जो स्कीम है जो इनडायरेक्ट टैक्सेस के लिए ये बनाई गई है। विवाद से विश्वास 2 for easier settlement for the contractual disputes government and government undertakings, inputs based and result based financial for the better allocation of scarce resources, जो हमारे इधर उधर के रिसोर्सेज हैं उनको प्रमोट करने के लिए। Entity DigiLocker to be set up for the business for the secure online storing and sharing the documents, DigiLocker को प्रमोट किया जाएगा। इंश्योरिंग द लास्ट माइल जो कि हमारे नीचे तबके तक जो है विकास को पहुंचाना। Expert committee to review the harmonised master list of infrastructure, infrastructure की एक लिस्ट बनाई जाएगी एक एक्सपर्ट कमेटी के द्वारा। Highest ever capital outlay for two point five four lakh crore for railways, railways के लिए जो है लास्ट माइल कनेक्टिविटी जो है हम क्या करेंगे कि हम जो है अंतिम बिंदु तक पहुंचने का प्रयास करेंगे। रेलवे ट्रांसपोर्टेशन के माध्यम से जो लोग कनेक्ट नहीं हैं उनको कनेक्ट करने का प्रयास करेंगे। 100 क्रिटिकल ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स आइडेंटिफाइड किए गए हैं। 50 additional airports, helipads, heliport, water aerodromes, advance landing grounds और Coastal shipping to be promoted through the triple P model. Reaching the last mile में और क्या चीज़ें हो रही हैं इनके लिए, no one to be left behind, यानी कि प्रधानमंत्री PVTG development mission to be launched, financial assistant to the sustainable micro irrigation and drought prone regions for Karnataka, three thirty eight thousand eight hundred more teachers for the seven forty Eklavya model residential school, free food grain to the Antyodaya and priority household 1 year under the PMGKAY Antyodaya योजना के तहत दिया जाएगा। Bharat Shri to be set up for the digitization of the ancient inscription, जो भारत श्री योजना जो है इसको लागू किया जाएगा। Outlay for PM Awas Yojana enhance to 66%, इसको बढ़ा दिया जाएगा। और साथ ही साथ हमें अनलिशिंग द पोटेंशियल यानी कि गुड गवर्नेंस को हमें आगे बढ़ाना है, यानी कि सुशासन को आगे बढ़ाना है। उनतालीस हजार compliance reduce 34,000, legal provisions decriminalise for the trust based governance, Jan Vishwas bill introduce to amend the 42 central acts, 42 central acts को अमेंड करने के लिए यानी कि उसमें संशोधन करने के लिए जन विश्वास बिल को uh, लाया जाएगा। सौ hundred labs to be set up for the five G services based application development, और साथ ही 3 centres of excellence of artificial intelligence will be set up in top educational institutions. National data governance policy to be enabled access the anonymized data, जो इधर उधर के डेटा हैं जिनको एनोनिमस डेटा बोल सकते हैं उनके लिए नेशनल डेटा गवर्नेंस पॉलिसी बनाया जाएगा। One stop solution for the identify the address updating will be established using DigiLocker services and Aadhaar. Indian economy backed by the strong macro economy, ये एक अच्छा टॉपिक है। 7% ग्रोथ जो है एस्टिमेट की गई है इस साल के लिए, highest among the all the major economies, सभी देशों में सबसे ज्यादा है। Union government on the path of fiscal consolidation, fiscal deficit to be 5.9% in financial year 2023, यानी कि हमारा जो राजकोषीय घाटा है वह 5.9% रहने का अनुमान है। GST monthly revenue continues to retain about around जो है 1.5 लाख करोड़ जीएसटी का रेवेन्यू है ये। Asset quality in banks improving with lower NPAs 5% in September 2022, sufficient forex reserve for cover 9 months of import, यानी कि 9 महीने तक आयात के लिए हमारे पास फॉरेक्स रिजर्व है। और 4x increase in the corporate carpex capex of government 10 lakh crore in financial year 2024। तो ये कुछ बेसिक जानकारी है। Journey to India at the rate 100, ये भी एक अच्छा टॉपिक है, इसको आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा कि 4 ट्रांसफॉर्मेटिव अपॉर्चुनिटीज यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। इकोनॉमिक एम्पावरमेंट फॉर वीमेन, 81 लाख जो है self help group under the day N L N R L M to be transferred into the large producer enterprises, PM Vishwakarma.
कौशल सम्मान यानी कि पीएम विकास जिसको बोला गया है, financial support, skill training and knowledge to traditional artisans, यानी कि tapping the potential of tourism, green growth leading to the efficient use of energy across the sector of green jobs. साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे कि इन्वेस्टमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर एंड प्रोडक्टिव कैपेसिटी जो है भारत की, वो ग्रोथ एंड एम्प्लॉयमेंट मल्टीप्लायर क्या है कि increase in capital investment outlay by 33.5% to 10 lakh crore. वहीं infrastructure finance secretariat to assist the stakeholder for more private investment in infrastructure, urban infrastructure tier 2 and tier 3 city by establishment of UIDF. UIDF क्या है दोस्तों? अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड है। Continuation of 50 year interest free loan to the states governments, जिसको भी हम पहले भी देख चुके हैं। तो इन्वेस्टमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर पर जो हम कैपेसिटी डेवलपमेंट करने का प्रयास करेंगे। साथ ही दोस्तों अफोर्डेबल हेल्थ फॉर ऑल जो कि हमारा sickle cell anaemia elimination mission to be launched, ये सिकल <coughs> ये बड़ा इंपॉर्टेंट स्कीम है। 157 new nursing colleges to be established, joint public and private medical research to be encouraged by the secret, uh, select ICMR, Indian Council of Medical Research Labs, new programs to be promote research in pharmaceutical to be launched, साथ ही साथ enhanced health expenditure 2.1% of GDP of financial year 2023। साथ ही दोस्तों इसके बाद जो है हम बात करेंगे अगले और अंतिम, मेरे ख्याल से अंतिम स्लाइड होगी, एग्रीकल्चर एंड कोऑपरेटिव्स के लिए क्या है, इस पर हम लोग देख लेते हैं। तो एग्रीकल्चर एंड कोऑपरेटिव्स के लिए more credit to the agriculture sector, 186 lakh crore रुपए जो है इनको क्रेडिट दी गई है। Agriculture accelerated fund to be encouraged start ups in rural area, Atmanirbhar Bharat, horticulture clean plant programme to be boost production of high value horticulture crops, 20 lakh crore जो है क्रेडिट दी जाएगी एनिमल हस्बेंड्री, डेयरी और फिशरी सेक्टर को लिए। Additional storage capacity for farm produce और साथ ही साथ support to the making India a global hub for millets, Shri Anna, ये ज़रूर आप ध्यान रखिएगा। मिलेट्स के लिए अलग से योजना बनाई गई है इस बार। हमारा जो है अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय मिलेट वर्ष भी मनाया जा रहा है, साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय वर्ष भी मनाया जा रहा है यूनाइटेड नेशन द्वारा। तो ये रही कंप्लीट जानकारी। आशा करता हूँ दोस्तों आपको क्लास पसंद आई होगी। और दोस्तों आप सभी को मैं बता दूं कि हमारी टीम की तरफ से विभिन्न कोर्सेज चल रहे हैं, ठीक है ना। इन कोर्सेज से ज्वाइन करने के लिए आप लोग क्या करें, आप जो है 8802913517 पर व्हाट्सअप करेंगे। इस पे जो है हमारी एसे की क्लासेज जल्दी 5 तारीख से शुरू होने वाली हैं। डेली आंसर राइटिंग हमारी प्रोग्राम डॉ प्रोग्राम चल रहा है जिसमें 250 से अधिक लोग हैं। साथ ही साथ एसे राइटिंग जो है हमारी चल रही है जिसमें आप जो है पाँच तारीख से जुड़ सकते हैं। और इन सभी कार्यक्रमों के साथ जो है हमारा एक सात सौ निन्यानवे का, मात्र सात सौ निन्यानवे का पाँच हज़ार पचपन सौ प्रश्नों पर डेली टेस्ट होता है सेक्शनल, वो चल रहा है, जिसमें करंट अफेयर्स, यूपी स्पेशल सभी शामिल किए गए हैं। तो ये रही कंप्लीट जानकारी दोस्तों, मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में। आशा करता हूँ ये क्लास आपको पसंद आई होगी। ये एस्टिमेट्स याद रखिएगा, इसकी पीडीएफ जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, उस लिंक को आप जुड़ जाएंगे, जिससे कि आपको ये पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।